नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel education with Dil Mohammad में। दोस्तों, कक्षा छः सात आठ में खेल और स्वास्थ्य पुस्तक का पाठ आठ प्रमुख खेल में ऊंची कूद ऊंची कूद के बारे में हम लोग आज इस वीडियो के माध्यम से चर्चा करेंगे। और इस वीडियो में आप जो है प्रमुख खेल जो पाठ है उसका भाग पाँच, इससे पहले मैं चार जो है वीडियो अपलोड कर चुका हूँ इस पाठ का, तो आप हमारे प्ले लिस्ट में जाकर इस वीडियो को देख सकते हैं और डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे दूंगा, तो वहां से भी आप लोग अध्ययन कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज हम लोग ऊंची कूद के बारे में इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले साथियों, आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें और इस वीडियो को लाइक शेयर भी कर दें। तो आइए दोस्तों, शुरू करते हैं वीडियो। दोस्तों, ऊंची कूद, इस वीडियो में हम लोग ऊंची कूद के बारे में चर्चा करेंगे। तो आप यहाँ देख सकते हैं ऊंची कूद है। तो साथियों, ऊंची कूद में ऊंची कूद का मैदान पाँच मीटर लंबा, पाँच मीटर लंबा इसका मैदान होता है और चार मीटर चौड़ा क्षेत्र होता है, जिससे पोल की ऊंचाई, जो ऊंची कूद में जो पोल होता है उसकी ऊंचाई दो दशमलव सात पाँच मीटर होती है। पोल की ऊंचाई साथियों दो दशमलव सात पाँच, पाँच मीटर, पाँच मीटर लंबा और चार मीटर चौड़ा एक मैदान होता है और उसमें पोल होते हैं दो, पोल की ऊंचाई होती है दो दशमलव सात पाँच मीटर। और क्रॉस बार की लंबाई, जो इसमें जो है खिलाड़ी क्रॉस करता है जिसको, उसकी लंबाई तीन दशमलव नौ पाँच मीटर से चार दशमलव दो मीटर, जीरो दो मीटर होती है। प्रत्येक खिलाड़ी को एक निर्धारित ऊंचाई पर कूदने के लिए तीन मौके दिए जाते हैं, मतलब एक खिलाड़ी को तीन मौके दिए जाते हैं। कूदते समय क्रॉस बार गिर जाता जाना फाउल होता है, यानी अगर क्रॉस बार गिर जाएगा तो फाउल हो जाएगा। तो दोस्तों, इतनी जानकारी ऊंची कूद में जो है हमारे पुस्तक में दी गई है, खेल और स्वास्थ्य कक्षा छः सात आठ में। लेकिन मैं आप लोगों को बता दूं कि मैंने कुछ जानकारी इकट्ठा किया है जिसको आप तक मैं साझा करूंगा। जैसे High jump क्या है, ऊंची कूद को साथियों इंग्लिश में High jump बोलते हैं। और इतिहास के साथ जानिए नियम और ऐतिहासिक रिकॉर्ड। तो आइए दोस्तों चर्चा करते हैं इसके बारे में। High jump को करने के कई तरीके हैं जिसमें समय के साथ बदलाव होता है, यानी जो भी High jump के तरीके हैं समय के साथ जो है बदलाव होता रहता है। आज के समय में फास्बरी फ्लॉप स्टाइल प्रचलन में है। फास्बरी फ्लॉप स्टाइल आज के समय में फास्बरी फ्लॉप स्टाइल प्रचलन में है। ऊंची कूद का जो है ये ऊंची कूद कूदने का एक स्टाइल है, तो यही जो है हमारा प्रचलन में है। उसके बाद साथियों आप इस पिक्चर के माध्यम से देख सकते हैं कि ये जो हमारा है क्रॉस बार है, ये क्रॉस बार है और ये दो पोल लगे हैं जिसकी लंबाई हमने बता दिया है। तो इसके बारे में देखिए, High jump को यानी ऊंची कूद को सबसे सरल नियम वाला सबसे रोमांचक खेल कहा जाता है। High jump एक track and field इवेंट खेल है, यानी track and field इवेंट का athletics के अंतर्गत ही आता है High jump, जिसमें एथलीट को बिना किसी सहायता के एक निश्चित ऊंचाई ऊंचाई किसी की बाधा को कूद कर पार करना होता है। यानी जो ऊंचाई है उसकी बाधा मतलब उसको कूद करके पार करना होता है। उसके बाद आगे साथियों बात करते हैं, इस दौरान इस खेल में भाग लेने वाले प्रत्येक एथलीट को मौका दिया जाता है। जो एथलीट पहली ऊंचाई को सफलतापूर्वक पार कर लेता है उसके लिए अगली बार ऊंचाई की सीमा बढ़ा दी जाती है। यानी फर्स्ट राउंड में जो खिलाड़ी पार कर लेता है तो उसकी क्या होती है, ऊंचाई की सीमा बढ़ा दी जाती है। इसी तरह असफल होने वाले एथलीट पहली बाधा को पार करने की कोशिश करते हैं। उसके बाद साथियों High jump के प्रत्येक एथलीट को तीन मौके दिए जाते हैं, यानी कि एक खिलाड़ी को तीन मौके दिए जाते हैं। अब साथियों आइए अब बात करते हैं High jump के नियम, यानी कि ऊंची कूद के नियम। किसी भी प्रतियोगिता से पहले मुख्य जज क्रॉस बार की ऊंचाई की घोषणा कर देते हैं। जो मतलब उसमें निर्णायक होते हैं वो क्या करते हैं, क्रॉस बार की ऊंचाई, जो ऊंचाई होती है उसकी घोषणा करते हैं। उसी हिसाब से एथलीट निर्धारित ऊंचाई से अपनी शुरुआत कर सकता है, चाहे वह पास कर उसे ऊंचे बार के साथ शुरुआत कर सकता है, चाहे वह पास कर उसे ऊंचे बार के साथ शुरुआत कर सकता है। एथलीट मुख्य जज द्वारा निर्धारित किसी भी ऊंचाई से शुरुआत कर सकता है। उसके बाद साथियों आगे बात करते हैं, विश्व athletics द्वारा ऊंची कूद के निर्धारित नियम कहते हैं, यानी विश्व athletics द्वारा ऊंची कूद के निर्धारित नियम कहते हैं कि जंपर्स को एक पैर के सहारे जंप को शुरू करना होता है, यानी एक पैर के सहारे जंप को शुरू करना होता है। अगर जंपर ऊंचाई को निर्धारित करने वाली बार को गिरा देता है तो उस जंप को असफल माना जाता है। यानी कि जो क्रॉस बार होता है अगर टच हो गया वो गिर गया तो उसको जो है उस जंप को असफल माना जाता है। अगर क्रॉस बार को एथलीट एथलीट छू लेता है लेकिन उससे बार गिरता नहीं है तो वह सफल जंप मानी जाती है। यानी टच हो गया और बार नहीं गिरा क्रॉस बार तो वो जो है सफल माना जाता है। एक राउंड में दो सेंटीमीटर से ज़्यादा क्रॉस बार को नहीं बढ़ाया जा सकता है। यानी एक खिलाड़ी जो है अगर निर्धारित ऊंचाई को कूद रहा है तो एक बार में जो है दो सेंटीमीटर से ज़्यादा क्रॉस बार को नहीं बढ़ाया जा सकता है। किसी भी टूर्नामेंट को लगातार तीन, किसी भी टूर्नामेंट में लगातार तीन असफल कोशिश आपको प्रतियोगिता से बाहर कर देती है। अगर तीन बार आप असफल हो गए तो आप प्रतियोगिता से बाहर हो जाएँगे, जबकि फाइनल में सबसे अधिक ऊंचाई की जंप लगाने वाले एथलीट विजेता होता है। फाइनल में जो सबसे ज़्यादा ऊंचा कूदता है वही विजेता होता है। अगर दो एथलीट के बीच टाई हो जाता है, यानी दोनों बराबर ही ऊंचाई पे कूद जाते हैं, तो उस ऊंचाई पर सबसे कम असफल प्रयास करने वाले एथलीट को विजेता घोषित किया जाता है। जबकि अगर दोनों का प्रयास एक समान रहा तो तो पूरी प्रतियोगिता में सबसे कम असफल प्रयास करने वाले एथलीट को विजेता घोषित किया जाता है। अगर पहले स्थान के लिए दो एथलीट के बीच टाई होता है तो जंप ऑफ से फैसला तय किया जाता है, जहां दोनों एथलीट को किसी एक निर्धारित ऊंचाई पर जंप करना होता है। जो सफल होता है उसे विजेता करार दिया जाता है या घोषित किया जाता है। इस खेल को मुख्य जज की देखरेख में खेला जाता है, जिसके पास सफेद और लाल रंग के दो झंडे होते हैं। सफेद झंडा सफल जंप को दर्शाता है तो लाल झंडा असफल जंप को या फाउल जंप को घोषणा करता है। उसके बाद High jump कितने प्रकार के होते हैं, इसके बारे में साथियों आइए चर्चा करते हैं। High jump को समय के हिसाब से बदलाव हुआ देखा गया है, इसे कई तरीके से किया जाता है। हालांकि सबसे प्रचलित और लोकप्रिय स्टाइल फास्बरी फ्लॉप है। फास्बरी फ्लॉप सबसे प्रसिद्ध और प्रचलित स्टाइल है। इसके अलावा सीजर्स फॉर्म को भी शुरुआती दौर में एथलीट द्वारा प्रयोग किया जाता है। इसमें एथलीट जंप करते समय अपने पैरों को कैंची की तरह फैलाता है, यानी कि कैंची की तरह जो है पैर फैलाता है, इसलिए इसे सीजर्स फॉर्म कहा जाता है। स्टैंडर्ड रोल, ईस्टर्न रोल और वेस्टर्न रोल अन्य प्रकार हैं, यानी ये जो है ये दो तीन तरह के और स्टाइल हैं। सीजर्स फॉर्म है, उसके बाद स्टैंडर्ड रोल है और ईस्टर्न रोल है और वेस्टर्न रोल है। ये जो है चार स्टाइल हैं और सबसे मतलब इस समय सबसे प्रचलित होता है फास्बरी फ्लॉप। तो आइए साथियों अब आगे देखते हैं High jump के मैदान का माप। तो मैं ऊपर बता चुका हूं साथियों, High jump का सबसे महत्वपूर्ण होती है लैंडिंग मैट। High jump में सबसे महत्वपूर्ण होती है लैंडिंग मैट, जिस पर एथलीट जंप को पूरा करने के बाद लैंड करते हैं। उस मैट की लंबाई होती है पाँच मीटर और चौड़ाई तीन मीटर होती है। मैट के दोनों तरफ दो पोल लगे होते हैं जिस पर बार को रखा जाता है, जो एक दूसरे से चार से चार दशमलव जीरो चार मीटर की दूरी पर स्थित होते हैं।
क्रॉस बार की लंबाई जो होती है चार से चार दशमलव ज़ीरो दो की होती है और इसका भार दो किलोग्राम होता है। जबकि रनवे एरिया पंद्रह मीटर का होता है जिसपे एथलीट जो है दौड़ करके और उसको कूदता है, वो पंद्रह मीटर होता है। अब साथियों आइए High jump का इतिहास, ऊंची कूद का इतिहास के बारे में हम चर्चा करते हैं। 19वीं शताब्दी की शुरुआत में स्कॉटलैंड में ऊंची कूद की प्रतियोगिता को काफ़ी पसंद किया जाता था। 19वीं शताब्दी में स्कॉटलैंड में जो है इस प्रतियोगिता को पसंद किया जाता था। इस इवेंट को पुरुषों के लिए अठारह में पहले आधुनिक ओलंपिक खेलों में शामिल किया गया। अगर आपके पास क्वेश्चन आता है कि ऊंची कूद को आधुनिक ओलंपिक खेलों में कब शामिल किया गया, तो अठारह में इसको आधुनिक ओलंपिक खेलों में शामिल किया गया था। और महिलाओं के लिए जो है 1928 में। ये पॉइंट साथियों याद रखने वाला पॉइंट है। पुरुषों के लिए आधुनिक ओलंपिक खेल में अठारह और महिलाओं के लिए 1928 में। olympic high jump में पहली बार भाग लिया था। उसके बाद साथियों आगे बात करते हैं। ऊंची कूद शायद उन खेलों में से एक है जो तकनीक के लिहाज से सबसे ज़्यादा परिवर्तन के दौर से गुजरी है। ईस्टर्न कट आप, वेस्टर्न रोल और स्टैंड स्ट्रैडल ऐसे तरीके हैं जिसका इस्तेमाल पहले दुनिया के एथलीट वर्ग द्वारा किया जाता रहा है। हालांकि बाद में फासबरी फ्लॉप जैसी तकनीक का इस्तेमाल ज़्यादा होने लगा। उसके बाद साथियों उन्नीस सौ अड़सठ के ओलंपिक चैंपियन डिक फासबरी ने इस लोकप्रिय तकनीक का ईजाद किया था। उसके बाद जो है जिसकी वजह से इसका नाम फास फासबरी फ्लॉप पड़ गया, यानी फासबरी ने, डीक फासबरी ने इसका जो है प्रचलन में इसको लाया था, इस बारी इसलिए इसका नाम फास फॉसबरी फ्लॉप पड़ गया। इसमें एथलीट पीठ के सहारे बार को पार करता है, यानी उल्टा पार करता है। और उसके बाद साथियों जेवियर सोतोमयोर ने उन्नीस सौ बानवे बार्सिलोना ओलंपिक में ओलंपिक स्वर्ण पदक जीता था। उन्नीस सौ बानवे में जेवियर सोतोमयोर ने ओलंपिक में जो है स्वर्ण पदक जीता था। क्यूबा के इस दिग्गज ने, यानी जो ये खिला एथलीट था जे जेवियर सोतोमयोर ने उन्नीस सौ बानवे बार्सिलोना में ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीता था। क्यूबा के एक यानी ये क्यूबा जो है कंट्री है, वहाँ का एक एथलीट था। क्यूबा के इस दिग्गज ने उन्नीस सौ तिरानवे में दो दशमलव चार पाँच मीटर का वर्तमान High jump कूद विश्व रिकॉर्ड बनाया। उसके बाद साथियों, वह इतिहास में आठ फीट से अधिक की छलांग लगाने वाले पहले व्यक्ति हैं। उसके बाद साथियों, इतिहास में महिलाओं के High jump में सबसे ऊंची कूद लगाने वाली एथलीट इयोलांडा इयोलांडा बालास हैं। बालास और रोमानिया की अस एथलीट ने 1960 और 1964 में लगातार ओलंपिक खिताब जीते और अपने इस इवेंट में उन्हें 11 साल तक कोई हरा नहीं सका। उसके बाद High jump ओलंपिक रिकॉर्ड। आइए अब High jump ओलंपिक रिकॉर्ड के बारे में चर्चा करते हैं। ओलंपिक रिकॉर्ड अमेरिका के चार्ल्स ऑस्टिन के नाम है, यानी कि ओलंपिक रिकॉर्ड अमेरिका के चार्ल्स ऑस्टिन के नाम है, जिन्होंने उन्नीस सौ छियानवे ओलंपिक खेलों में दो दशमलव तीन तीन नौ मीटर की जंप लगाकर ओलंपिक रिकॉर्ड अपने नाम किया था। महिला वर्ग में ओलंपिक रिकॉर्ड रूस की येलेना स्लेसारेनको ने के नाम है। स्लेसार सारेनको स्लेसारेनको के नाम है, जिन्होंने उन 2004 ओलंपिक खेलों में 2.06 मीटर की जंप लगाकर इतिहास के पन्नों में अपना नाम दर्ज कराया था। उसके बाद साथियों High jump का वर्ल्ड रिकॉर्ड क्यूबा के जेवियर सोतोमेयोर ने साल उन्नीस सौ तिरानवे में 2.45 मीटर की जंप लगाकर विश्व रिकॉर्ड अपने नाम करते हुए इतिहास रचा था। आपको बता दें यह आज भी बेस्ट जंप है, यानी कि आज भी यह बेस्ट जंप है। वहीं विश्व चैंपियनशिप में यूक्रेन के बोहडन बोंडारेनको ने के नाम 2.41 मीटर की जंप लगाने का रिकॉर्ड है। महिला वर्ग में बुल्गारिया की स्टेपका कोस्टाडिनोवा ने उन्नीस सौ सत्तासी में 2.09 मीटर की जंप लगाकर विश्व रिकॉर्ड अपने नाम किया था। विश्व चैंपियनशिप में भी स्टेफका कोस्टाडिनोवा ने भी अपना परचम लहराया हुआ है और यहाँ भी वह दो दशमलव जीरो नौ मीटर की जंप के साथ बेस्ट जंपर बनी हुई हैं। अब साथियों, High jump जो होता है का रोचक तथ्य है, जर्मनी की यूलरिक मेफर संभवतः अपन सबसे कम और सबसे ज़्यादा उम्र की खिलाड़ी हैं, जिन्होंने ऊंची कूद में नया कीर्तिमान बनाया। उन्होंने 1972 में एक दशमलव नौ दो मीटर की ऊंची कूद लगाकर विश्व रिकॉर्ड बनाया था। उसके बाद साल उन्नीस सौ चौरासी में उन्होंने लॉस एंजेलिस में एक बार फिर स्वर्ण पदक पर अपना कब्जा जमाया था। रे एवरी एक ऐसे जंपर थे जिनके बारे में कहा जाता है कि वो हुमान ह्यूमन फ्रॉग थे जो नौ फीट तक कूद जाते थे। हार्मन फ्रॉग पुरुषों की ऊंची कूद स्पर्धा का उन्नीस सौ अठारह सौ छियानवे में ही ओलंपिक खेलों का हिस्सा है, जबकि महिलाओं को स्पर्धा को साल 1928 में शामिल किया गया है। इस खेल में एथलीट को बाधा से दूरी का ख्याल रखना होता है, क्योंकि कम या ज़्यादा दूरी से जंप करने पर वो बाधा से टकरा सकते हैं या अपने जंप में असफल हो सकते हैं। बता दें कि साल 1912 तक एथलीट्स को दौड़कर जंप करने की अनुमति नहीं होती थी और उन्हें लगभग खड़े खड़े ही कूदना पड़ता था। तो साथियों, आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद होगा और आपके लिए हेल्पफुल होगा। तो वीडियो अगर यदि पसंद आए तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और चैनल पे यदि नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके और बेल आइकन आल पे क्लिक कर दें ताकि नेक्स्ट वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। इसी के साथ साथियों, जय हिंद, जय भारत।